वासे तेणे उवागच्छई। तयणं से आनंदे भगवो गोयमस्स तिकुत्तो मुद्धाणेणं पायसु वंदई नमंसई वंदित्ता नमंसित्ता एवं वयासी। अत्थीणं भन्ते गिहिणो गिहमज्जा वसन्तस्स ओहिनाणं समुपज्जई हन्ता अत्थि जैणं भन्ते गिहिणो जाव समुपज्जई एवं खलु भन्ते। मम वि गिहिणो गिहमज्जा वसन्तस्स ओहिनाणे समुपन्ने पुरित्थिमे लवण समुद्दे पंचजोयण सया इम जाव लोलुइच्युयम नरेम जानामि पासामि। अब हम इसी का एक एक जो शब्द है उसको हम मीनिंग करेंगे इसका। तो सबसे पहले तयणम तदनंतर, तयणम का मतलब तदनंतर यानी उसके बाद, से आनंदे आनंद ने, भगवो गोयमस भगवान गौतम को, तिकुत्तो तीन बार, मुद्दाणेणम मस्तक से, पाएसु पैरों में वंदई वंदना की। न, जो वंदना है वो कहाँ करनी चाहिए? हमेशा पैरों में करनी चाहिए। वो भी पैरों में भी अंगूठा जो होता है पैर का, उसके ऊपर अपने मस्तक को लगाना चाहिए और कहीं इधर उधर कहीं भी मस्तक नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि डायरेक्ट अंगूठे पे अगर हम मस्तक लगाते हैं तो डायरेक्ट ऊर्जा उनकी जो होती है भगवान की, गुरु की, साधु की, वो हमारे अंदर आती है। यदि कोई कई लोग होते ऐसे ऐसे कर लेते, ऐसे ऐसे हम, हमारी विधि नहीं है। सीधा मस्तक जो है हमारा अंगूठे पर हम हमें करना चाहिए, लगाना चाहिए, क्योंकि जैनों की जो वंदन विधि पंचांग प्रणति वंदन विधि है। पंचांग का मतलब होता है दो हाथ, दो पैर, दोनों हाथों को जोड़ा, दोनों पैरों को मोड़ा और मस्तक को हमने जो अंगूठा है गुरु का, तीर्थंकर का या साधु का, उस अंगूठे पर अपने मस्तक को लगाना है। तो ये पंचांग प्रणति जैनों की वंदन विधि है। तो ये मुश्किल से मिलती संतों की सन्निधि है। जब संतों की सन्निधि मिले यानी सानिध्य मिले, तब हमें क्या करना चाहिए? पंचांग प्रणति पूर्ण पूरी वंदना करनी चाहिए, पूरा झुक करके वंदना करनी चाहिए, ऊपर ऊपर से ऐसे ऐसे नहीं करना चाहिए, पूरी झुक करके वंदना करनी चाहिए। और वंदना करने से क्या होता है? तो गौतम स्वामी भगवान महर्षि प्रश्न करते हैं कि भंते वंदना करने से क्या लाभ होता है? भगवान महर्षि स्वामी कहते हैं, गौतम वंदना करने से नीच गोत्र कर्म का क्षय होता है और उच्च गोत्र कर्म का बंध होता है। यानी वंदना करेंगे तो नीच गोत्र से जो भी हमारे बंधे हुए नीच गोत्र कर्म वो सारा क्षय हो जाता है, उच्च गोत्र की हमें प्राप्ति होती है। और वंदना करने से।
ऐसे देखें तो शारीरिक दृष्टि से भी हमारा, हमें लाभ होता है, क्योंकि हम झुकेंगे, उससे हमारा जो बॉडी है, हमारी बॉडी वो भी फ्लेक्सिबल होती है झुकने से। इसलिए कहा है झुकने से क्या है, क्योंकि हमारा जो एड्रिनल ग्लैंड है वहां पर भी क्या होता है, स्ट्रेस आता है, दबाव आता है, जिससे व्यक्ति का क्या जो है गुस्सा है वो भी कंट्रोल में रहता है, वासनाएं शांत रहती हैं। और झुकने से मेमोरी पावर भी हमारा बढ़ता है, क्योंकि हमारा ब्लड है वो ब्रेन की ओर जाता है जब हम झुकते हैं। इसीलिए झुकने का यानी वंदना करने का भी बड़ा महत्व है। और वंदना भी हमें कहाँ से करनी चाहिए, राइट से लेफ्ट की ओर करनी चाहिए, क्योंकि हमारा जो राइट पार्ट होता है बड़ा बड़ा पावरफुल होता है। और जो मंदिर में फेरी लगाते हैं वो भी राइट से लेफ्ट की ओर लगाते हैं। सूर्य भी जो परिक्रमा करता है वो भी राइट से लेफ्ट की ओर करते हैं। जो आरती की जाती है वो भी राइट से लेफ्ट की ओर की जाती है। तो वंदना का भी बड़ा महत्व है कि कैसे हमें वंदना करनी चाहिए। तो इसमें भगवान महावीर गौतम स्वामी जब जाते हैं तो क्या करते हैं, सबसे पहले भगवान को वंदना करके जाते हैं। कहीं पर भी जाते हैं तो जो गुरु होते हैं, साधु होते हैं, उनको वंदना करनी होती है। जैसे हम भी बाहर जाते हैं तो हम बोल के जाते हैं कि हम वहां बाहर जा रहे हैं, वैसे गुरुदेव होते हैं तो गुरु के नेसरा में जो भी संत होते हैं गुरुदेव के पास बैठ करके वंदना करके फिर परमिशन लेते हैं। वैसे ही प्रमुख श्री जी विराजते हैं तो वहां भी साधु साध्वी समणी जी होते हैं, उनकी परमिशन से बाहर जाते हैं। वैसे गौतम स्वामी भी अब बाहर आ रहे हैं तो गौतम स्वामी क्या करते हैं, भगवान महावीर स्वामी से परमिशन लेते हैं, उससे पहले तिकुत्व के पाठ से उनको वंदन करते हैं और वंदना करके एवं वयास इस प्रकार कहा, अत्थिणम भन्ते भगवन, क्या गिहिणो गृहस्थ को गृहमज्जा वसंतस्य घर में रहते हुए वही नाणम यानी अवधि ज्ञान समुपजय उत्पन्न हो सकता है? गौतम ने उत्तर दिया, हंता हंता अत्थि, हाँ हो सकता है। हाँ सॉरी, ये महावीर नहीं गौतम का है, क्योंकि आनंद श्रावक के घर गौतम स्वामी गए हैं तो गौतम स्वामी आ, से आनंद श्रावक प्रश्न पूछ रहे हैं कि क्या भंते गृहस्थ में रहते हुए अवधि ज्ञान उत्पन्न हो सकता है? तो गौतम स्वामी ने कहा हाँ हंता, हाँ हो सकता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, हो सकता है, गृहस्थ को भी अवधि ज्ञान हो सकता है। तो गौतम ने उत्तर दिया, हंता हाँ हो सकता है। पुनः आनंद ने कहा, हे भगवान, जैनम यदि गिहिणो जाओ समुपज्जे गृहस्थ को अवधि ज्ञान हो सकता है तो भंते हे भगवान एवं खलु इस प्रकार मम भी गिहिणो मुझ गृहस्थ को भी गृह मज्जा वसंत घर में रहते हुए को वही नाणे समुत्पन्ने अवधि ज्ञान उत्पन्न हुआ है। पहले तो प्रश्न पूछा गौतम स्वामी को आनंद श्रावक ने, क्या गृहस्थ में रहते अवधि ज्ञान उत्पन्न हो सकता है? तो गौतम स्वामी ने कहा हाँ हो सकता है। तो आनंद श्रावक कहते मुझे भी, मैं भी घर में रहता हूँ, गृहस्थ में रहते हुए मुझे भी अवधि ज्ञान उत्पन्न हुआ है।
पुरिथि में तो अब मुझे कितना दिखता है अवधि ज्ञान? पुरिथि में नहीं, पूर्व की ओर, पूर्व यानी इष्ट, इष्ट की ओर लवण समुद्र, लवण समुद्र पंच जोन सयाम पांच सौ योजन तक दिखता है। लवण समुद्र में मुझे पांच सौ योजन दिखता है। और जाओ यानी यावत लोलुय च्यूयम, लोलुपाच्युत नरक का नाम है लोलुपाच्युत। पहली नारकी में एक नरक का नाम है लोलुपाच्युत। नरयम नरक को जानामी, जो रत्न प्रभा पृथ्वी है उसमें एक नारकी का नाम है लोलुपाच्युत नरक, वहां तक मैं जानता हूँ। पासाम्यन जानता हूँ, देखता हूँ। तदनंतर भगवान गौतम आनंद श्रमणोपासक के पास आए। उसके बाद गौतम है वो आनंद श्रमणोपासक के पास आते हैं। उसने उन्हें तीन बार मस्तक झुकाकर वंदना नमस्कार किया और पूछा, भगवान क्या गृहस्थ को घर में रहते हुए अवधि ज्ञान उत्पन्न हो सकता है? ऊपर में बोले जो महावीर स्वामी को गौतम स्वामी वंदना करते वो मेरा रोंग हो गया है, लेकिन आनंद श्रावक है वो गौतम स्वामी को तीन बार वंदना करते हैं। उनमें यद्यपि ताकत नहीं थी, शक्ति नहीं थी, एनर्जी नहीं थी कि वो वंदना कर सके, तो वो क्या कहते हैं, आनंद श्रावक गौतम स्वामी का पास में आए कि मैं पास में आऊं आप, तब मैं आपको वंदना कर सकता हूँ, दूर से मैं नहीं कर सकता हूँ। तो गौतम स्वामी एकदम पास में आते हैं, तो वो करता है तीन बार वो वंदना करते हैं। आनंद श्रावक गौतम स्वामी को तीन बार वंदना करते हैं। आनंद ने कहा, भगवान यदि गृहस्थ को अवधि ज्ञान उत्पन्न हो सकता है तो मुझे भी अवधि ज्ञान उत्पन्न हुआ है। उसके द्वारा मैं पूर्व की ओर, यानी अवधि ज्ञान के द्वारा पूर्व की ओर इष्ट दिशा में मैं लवण समुद्र में 500 योजन तक देख सकता हूँ। अधोलोक में लोलुपाच्युत नरक तक जानने तथा देखने लगा हूँ। मैंने पहली नारकी का जो लोलुप लोलुपाच्युत नरक है वहां तक मैं देख सकता हूँ। गौतम का संदेह और आनंद का उत्तर। अब गौतम स्वामी को डाउट हो जाता है कि अवधि ज्ञान गृहस्थ को भी इतना बड़ा नहीं हो सकता। अवधि ज्ञान तो हो सकता है लेकिन इतना बड़ा नहीं हो सकता है। मूल पाठ में क्या बताते हैं, सुनते हैं। तैणम से भगवम गोय में आनंदम समणोवासयम एवं वयासी अत्थीणम आनंदो गिहिणो जाओ समुपज्जै नो चेवणम ए महालये तम णम तुमम आनंदा ए यस्स ठानस्स आलो एहि जाओ तम तवो कम्मम पड़िवज्जाहि। तैणम से भगवम गोय में, उसके बाद भगवान गौतम से भगवम गोय में भगवान गौतम आनंदम श्रमणोपासम, आनंद श्रमणोपासक को एवं वयासी इस प्रकार बोले। गौतम स्वामी स्वामी है, वो आनंद श्रावक को इस प्रकार बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हे आनंद अत्थीणम गिणो जाओ समुपज्जय। ये ठीक है कि गृहस्थ को घर में रहते हुए अवधि ज्ञान उत्पन्न हो सकता है। नो चेवणम ए महालय, किंतु इतना विशाल नहीं हो सकता। महालय का मतलब बड़ा, इतना बड़ा नहीं हो सकता है अवधि ज्ञान। तमणम इसलिए आनंद, हे आनंद, तुमम तुम, तुमम आता है प्राकृत में अपना, तुमम तुम, एस ठाणस, इस मृषावाद रूप स्थान की, एस मन इस ठाणस में स्थान की, यानी किस स्थान की मृषावाद, क्योंकि आपने झूठ बोला है, क्योंकि गृहस्थ को इतना बड़ा अवधि ज्ञान कभी नहीं हो सकता। आप झूठ बोल रहे हैं, असत्य भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, आप आलोचना करो, आलो यही आलोचना करो, जाओ यावत उसे शुद्ध करने के लिए तो कमम तपस्या स्वीकार करो। गौतम स्वामी बोलते हैं आनंद श्रावक को कि आपने झूठ का प्रयोग किया, सत्य भाषा का प्रयोग किया है, इसलिए आप क्या करो, आलोचना करो और शुद्ध होने के लिए आप क्या करो, तपस्या स्वीकार करो। संताना तो चल रहा और तपस्या स्वीकार करो। तहेणम तत्पश्चात से आनंदे, वह आनंद श्रमणोवास से श्रमणोपासक भगवम गोयमम भगवान गौतम को एवं वह इस प्रकार बोला, भंते हे भगवान, अत्थीणम क्या जिन वर्णे जिन शासन में संतानम सत्य तच्चाणम तात्विक तहियाणम तथ्य तथा सब भूयाणम सद्भूत भावाणम भावों के लिए भी आलोचना की जाती है। क्या जिन शासन में जो सत्य बोलता उसके लिए भी आलोचना की जाती है? जाओ और यावत पड़ी बज्जी तप कर्म स्वीकार किया जाता उसके लिए। गौतम ने उत्तर दिया, नो इनट्य सम्मट्य, ऐसा नहीं है कि जो सत्य बोलता है उसके लिए कोई आलोचना करनी होती है, उनको तपस्या करना, ऐसा नहीं है। तब आनंद ने कहा मौका देकर, हे भगवान, जैनम यदि जीर्णमयण जिन प्रवचन में संतानम जाओ भावाणम सत्य आदि भावों की नो आलो इज्जी आलोचना नहीं होती है, जाओ यावत उनके लिए तो कम्मम तपः कर्म नो परिवज्जी नहीं स्वीकार किया जाता, तम नम तो भंते हे भगवान तुभ्ये आप ही इस ठान स्थान के लिए आलो ए आलोचना कीजिए। कितनी बड़ी हिम्मत है श्रावक की भी। गौतम स्वामी को बोल रहे कि आप ही आलोचना कीजिए, मैं तो सत्य बोल रहा हूँ, आप ही झूठ बोल रहे हैं। इसलिए आलोचना आपको करनी पड़ेगी, क्योंकि जिन शासन ये नहीं कहता कि झूठ बोले उन, झूठ झूठ बोले उनको करना होता है, जो सत्य बोलता है उनको आलोचना नहीं करनी होती। भगवान आप ही झूठ बोल रहे हैं, इसलिए आप ही आलोचना कीजिए। पड़ी बज और आप ही तप तप कर्म स्वीकार करो। भावार्थ, तदनंतर भगवान गौतम ने आनंद श्रावक से यह कहा कि ये आनंद गृहस्थ अवस्था में रहते हुए गृहस्थ का अवधिज्ञान तो उत्पन्न हो सकता है, परंतु इतना विशाल नहीं। अतः ये आनंद इस असत्य भाषण की आलोचना करो, यावत आत्मशुद्धि के लिए उचित तपश्चरण स्वीकार करो, तपस्या स्वीकार करो।
इसके पश्चात आनंद भगवान गौतम से बोला, हे भगवान, क्या जिन प्रवचन में सत्य, तात्विक तथ्य और सद्भुत भावों के लिए भी आलोचना की जाती है या वह तप कर्म स्वीकार किया जाता है? भगवान गौतम ने उत्तर दिया, आनंद ऐसा नहीं हो सकता। आनंद ने कहा, भगवान, यदि जिन प्रवचन में सत्य आदि भावों की आलोचना नहीं होती और उनके लिए तप कर्म स्वीकार नहीं किया जाता तो भगवान आप ही इस विषय में आलोचना कीजिए और तप कर्म को स्वीकार कीजिए, ग्रहण कीजिए। टीका, आनंद के पूछने पर गौतम स्वामी ने बताया कि गृहस्थ को अवधि ज्ञान हो सकता है, किंतु आनंद ने जब अपने ज्ञान के विस्तृत क्षेत्र का निरूपण किया तो गौतम स्वामी को संदेह हो गया। उनकी ये धारणा थी कि गृहस्थ को इतना विशाल ज्ञान नहीं हो सकता। ज्ञान तो हो सकता अवधि लेकिन इतना बड़ा ज्ञान नहीं हो सकता। उन्हें आनंद का कथन मिथ्या प्रतीत हुआ, उन्हें झूठा लगा। परिणाम स्वरूप उसे आलोचना तथा प्रायश्चित स्वरूप तपस्करण के लिए कहा। आनंद में नम्रता किंतु दृढ़ता पूर्वक उत्तर दिया। विनय भाव था लेकिन दृढ़ता, ऐसे नहीं कि हाँ आप बोल रहे हो सही होगा, मैं पता नहीं हो सकता है, डाउट नहीं किया, एकदम दृढ़ थे। क्या सच्ची बात के लिए भी आलोचना तथा प्रायश्चित होता है? यदि ऐसा नहीं है आप ही आलोचना तथा प्रायश्चित कीजिए। इस वक्तव्य में कई बातें ध्यान देने योग्य है। आनंद ने मुनिव्रत स्वीकार नहीं किया था, वह गृहस्थ था, उसका वेश भी गृहस्थ का ही था, फिर भी वह साधना की दृष्टि से उस अवस्था पर पहुँच गया था जिसे हम आगम की भाषा में श्रमण भूत कहते हैं। श्रमण भूत यानी साधु जैसा, यदि था गृहस्थ गृहस्थ, लेकिन उनका आचरण, व्यवहार, पालन सब कुछ एक साधु से भी बढ़कर था, साधु जैसा था। मतलब साधु का कैसा होता है, कैसी दिनचर्या होती है, साधु का कैसा व्यवहार होता है, कैसे व्रतों का पालन करते, श्रावक होते भी वो साधु जैसी चर्या का पालन कर रहा था। जैन परंपरा में परंपरा में वेश का उतना महत्व नहीं जितना कि आध्यात्मिक भाव का महत्व है। वेश का इतना महत्व नहीं जितना अपने भावों का महत्व, आध्यात्मिक हमारा स्पिरिचुअल जो भाव है वो कितना अच्छा है, वो उसका महत्व है, उसका इम्पोर्टेंस है। यही कारण है कि सिद्धों के पंद्रह भेदों में जैन साधु ही नहीं, गृहस्थ एवं परिव्राजक संन्यासी आदि जैनेतर साधुओं को भी मोक्ष का अधिकारी माना गया है। ऐसे नहीं कि साधु हैं वो मोक्ष जाएँगे, गृहस्थ के बेस में भी जा सकते हैं। जैसे मरुदेवी माता गृहस्थ के बेस में गई, जो नॉन जैन होते वो भी जैन नहीं है फिर भी हो जाते हैं। इसलिए सिद्धों के पंद्रह प्रकार आते हैं। तीर्थ सिद्ध तीर्थ में रह करके आते हैं, अतीर्थ में रह करके भी अभी तक तीर्थ नहीं बना, उससे पहले भी सिद्ध हो जाते हैं। उसमें भी मरुदेवी माता का उदाहरण आता है, क्योंकि तीर्थ की स्थापना तो भगवान विष्णु ने बाद में की थी, उससे पहले वो सिद्ध हो गए, तो अतीर्थ सिद्ध हो गए वो। गृहस्थ का भी उनका ही एग्ज़ाम्पल आता है, गृहस्थ में सिद्ध हुए, और भी हो सकते हैं, लेकिन इस अवसर काल में इनका एग्ज़ाम्पल आता है।
यही कारण है कि सिद्धों के पंद्रह भेदों में जैन साधु ही नहीं, गृहस्थ एवं परिव्राजक, जो परिव्राजक होते हैं, जो भगवे कपड़े वाले होते हैं, वो संन्यासी आदि जैनेतर, जो जैन नहीं है लेकिन दूसरे धर्म को मानने वाले हैं, उन, उनको भी मोक्ष का अधिकारी माना गया है। परंतु उपयुक्त, उपयुक्त विचार चर्चा से ध्वनित होता है कि गौतम स्वामी की धारणा कुछ विलक्षण भूमिका पर पहुंच गई थी। उनकी दृष्टि में इस प्रकार का उच्च ज्ञान मुनि को ही उत्पन्न हो सकता है, गृहस्थ को नहीं। मैंने गौतम स्वामी के मन में ये धारणा थी कि इतना विशिष्ट ज्ञान है, अवधि ज्ञान वो केवल मुनि को ही हो सकता है, गृहस्थ को नहीं हो सकता है। इसी धारणा के कारण उन्होंने आनंद को आत्मविशुद्धि के लिए प्रायश्चित लेने की प्रेरणा दी। यह मिथ्या भाषण रूप दोष के लिए गौतम स्वामी ने आनंद को आलोचना तथा तप तपह कर्म के लिए कहा और आनंद ने गौतम स्वामी को आलोचना का अर्थ है अपने दोष को अच्छी तरह देखना या समझना और उसे पुनः न करने का निश्चय करना। नहीं, पहले तो अपने दोषों को समझना, देखना, जानना, उसके बाद दृढ़ संकल्प करना कि भविष्य में जो मेरे से मिस्टेक हो गई, भविष्य में यानी फ्यूचर में मैं वो वह मिस्टेक वापस रिपीट नहीं करूंगा। कई बार होते मिच्छामि दुक्कड़म मिच्छामि दुक्कड़म प्रायश्चित भी लेते हैं, वापस वही मिस्टेक करते रहते हैं, तो वैसा नहीं करना होता है। इसमें एकदम दृढ़ संकल्प करना होता है कि अब जो मेरे से मिस्टेक हो गई, अब मैं फ्यूचर में उस मिस्टेक को वापस रिपीट नहीं करूंगा। किसी प्रकार की भूल होने पर या दोष लगने पर यदि मनुष्य उस पर अच्छी तरह विचार करे, दोष के रूप में समझ ले, पुनः न करने का दृढ़ संकल्प करे और साथ ही भूल की तरतमता के अनुसार एक उपवास, दो उपवास आदि छोटा बड़ा तपस्या प्रायश्चित के रूप में कर ले, तो उस भूल के पुनः होने की संभावना नहीं रहती। नहीं, मान लो मिस्टेक हो गई तो प्रायश्चित के रूप में कभी कभी एक उपवास आता है, कभी दो उपवास आता है, कभी तीन उपवास भी आता है, तो गुरुदेव से लेनी चाहिए प्रायश्चित। यदि गुरुदेव न हो तो साधु साध्वी से ले ले, साधु साध्वी न तो समणी जी से भी ले सकते हैं। तो प्रायश्चित यानी अपना बोल करके बता करके लेना चाहिए कि ये मेरे से मिस्टेक हो गई थी, ये मेरे से मेरा ऐसा काम हो गया था, आप मुझे प्रायश्चित दे। ऐसे नहीं कि छोटे बड़े जो भी दोष लगे उनके लिए प्रायश्चित दे, ऐसा नहीं। वो स्पष्ट बोल करके बताए कि हमारे द्वारा ऐसी ऐसी भूलें हो चुकी है, भूल हो गई थी, अब आप उसका प्रायश्चित दे। तब तो हमें समझ नहीं थी इसका प्रायश्चित लेना चाहिए, लेकिन अब हमें समझ में आया कि इसका भी प्रायश्चित लेना होता है, क्योंकि आलोचना हम नहीं करते हैं तो संसार में कहा जाता है आलोयण वीण उत्कृष्ट भांगे काल अनंत रुलीजे, नरक निगोद में झिंका खावे एम जान आलोयण कीजिए राम मुनीश्वर, आलोयणा एम कीजिए। जयाचार्य ने जो आराधना है उसकी जो पहली ढाल है, आलोचना की पूरी ढाल है, उसमें कहा है कि छोटे मोटे जो भी दोष लगते हैं सभी की हमें क्या करना चाहिए, आलोचना करनी चाहिए। आलोचना करने से हम, हमारी जो आत्मा होती है वो शुद्ध हो जाती है। तो आत्मशुद्धि का यह मार्ग जैन परंपरा में अब भी प्रचलित है, मैंने अभी भी वो चलता है। मैंने भगवान महावीर स्वामी के टाइम तो था ही, अभी भी वही परंपरा चल रही भगवान महावीर स्वामी की। तो जो भी आज भी हमारे द्वारा जो भी मिस्टेक होती है उनको हमें याद करके, गुरुदेव होते तो गुरुदेव के सामने, अभी सपोज गुरुदेव नहीं होते तो जो समणी जी बड़े होते उनसे हम प्रायश्चित ले लेते हैं कि वंदामी हमारे से ऐसे हो गया, हमें प्रायश्चित दो। सपोज सपने में भी कभी कभी सपना भी ऐसे आ जाता है, कभी सपने में हम कोई का मतलब गोचरी चले गए कि खाना खा लिया, कुछ भी कर लिया, कभी कभी हो जाता है तो बोल देते कि वंदामी आज ऐसे हो गया, हमें प्रायश्चित दे। तो सपोज सपने में खाना खा लेते एक, एक उपवास आता है, सपने में सपोज खाना खा लिया तो एक उपवास आता है, तो वो प्रायश्चित होता है। तो मतलब सपने में भी अगर हम खाते कुछ नहीं है, लेकिन सपने में तो ऐसे लगता है ना खा रहे हैं, तो उसमें भी अगर हमें हमें पता याद रह गया सपना, तो हमें याद करके सुबह बोलना होता है कि वंदा भी हमें ये प्रायश्चित, साथी प्रमुखा होते तो साथी प्रमुखा से हम ले लेते हैं, जो लगभग साथी प्रमुख ही प्रायश्चित दे देते हैं। कोई कोई बड़ी मिस्टेक हो तो कहते कि आप गुरुदेव से ये प्रायश्चित ले लेना, इसका मैं नहीं दे सकती हूँ। बाकी लगभग लगभग प्रायश्चित जो होते हैं वो साध्वी प्रमुखा श्री जी हमको देते हैं। कोई मान लो कोई किसी ने बड़ी मिस्टेक हो गई तो साध्वी प्रमुखा कहते हैं कि ये आप गुरुदेव को निवेदन कर दे, फिर गुरुदेव जैसे उचित समझे वैसे देंगे। जैन साधु एवं श्रावक अपनी भूलों के लिए प्रतिदिन चिंतन एवं पश्चाताप करते हैं। जो भी जैन साधु साध्वी श्रावक के लिए जो भी मिस्टेक हो जाती है एवरी डे के लिए, तो उनका क्या करते हैं, पश्चाताप करते हैं। कि मन में पश्चाताप होता है, अरे मेरे से ऐसी मिस्टेक हो गई, तो मिस्टेक का पश्चाताप करने से भी काफी हल्की हो जाती है, तो उससे भी काफी कर्म हमारे हल्के हो जाते हैं। तो छोटी बड़ी तपस्या उसके लिए स्वीकार करते हैं, मैंने अपने आप स्वीकार नहीं कर सकते, वो बोल करके ही स्वीकार करनी होती है। गौतम स्वामी महातपस्वी महाज्ञानी तथा कठोर चर्या वाले साधु थे। ऐसे वैसे नहीं थे, गौतम स्वामी भी महातपस्वी थे, महाज्ञानी यानी मनोपर ज्ञान, चार ज्ञान थे उनके पास, चतुर्दश पूर्वधर के ज्ञान थे उनके पास, चौदह पूर्व के ज्ञाता थे, और उनके पास भी तेजो लब्धि थी, मतलब बहुत लब्धि संपन्न थे, और अक्षीण लब्धि थी उनके पास, गौतम स्वामी के पास। अक्षीण लब्धि की विशेषता क्या होती है? अक्षीण का मतलब है कभी वो कोई भी वस्तु है, सपोज उनके पास इतना सा कटोरा में खीर थी, 500 तापस आते हैं, तो 500 तापस सोचते कि हम तो खाने वाले 500 हैं और इनके पास तो इतनी सी कटोरा में खीर, वो हम सबको कैसे खिलाएंगे। तो गौतम स्वामी के आप चिंता मत करो, आप सब बैठ जाइए, अपना पात्र लेकर के सब बैठ जाइए। तो गौतम स्वामी अंगूठा रख करके सबको खीर परोसते जाते हैं, परोसते जाते हैं। तो वो सब 500 के 500 तापस इतनी सी खीर से 500 तापस ने पालने कर लिए।
वो कहा जाता है जब तक वो नहीं खाएँगे ना गौतम स्वामी तब तक वो बढ़ती जाएगी। अगर वो सबसे पहले वो ले ली तो उसके बाद नहीं बढ़ेगी। इसलिए गौतम स्वामी क्या करते, सबसे लास्ट में वो लेते थे, सबसे पहले सभी को पहले खिलाते थे, बाद में वो लेते थे। तो उनके कर में वो गीत जो हम गाते हैं सुबह सुबह प्राय प्राय, थी अक्षीण लब्धि विख्यात गौतम के कर में साक्षात, नहीं खूटते घृत मधुभात जो जपता गौतम को प्रात। गौतम गणधर बड़े महान, रिद्धि सिद्धि का देते दान, जिनके जप से नवो निधान मिलता सच्चा आत्मिक ज्ञान। महावीर के शिष्य बड़े, करते घंटों ध्यान खड़े, बिना सहारे शिखर चढ़े, बन गए ज्ञानी बिना पढ़े। गौतम जप से मिटते रोग, टलते भूत प्रेत के योग, मन वांछित सब मिलते योग, टलते दुष्ट कर्म संयोग। गौतम गणधर बड़े महान, रिद्धि सिद्धि का देते दान। गौतम के नाम में भी इतना चमत्कार है। यदि कभी आपको हम हमारे तो एक्सपेरिमेंट किया हुआ है, कभी कभी ऐसे होता है ना कि आज भिक्षा कहीं नहीं मिल रही तो गौतम स्वामी का नाम लेते, फिर लोग भावना भावना शुरू कर देते। हाँ, इतना चमत्कार है गौतम स्वामी नाम का। तो गौतम के गौतम इसलिए कहा ना, गौतम गणधर बड़े मान, रिद्धि सिद्धि का देते दान। किसी को रिद्धि सिद्धि चाहिए, कुछ चाहिए तो गौतम स्वामी का नाम लेकर के काम शुरू करे तो सब आपके घर में रिद्धि सिद्धि मिलती जाएगी, फिर आपके घर में कोई कमी नहीं होगी। इसलिए सुबह उठते उनका गीत गाना चाहिए। तो जो जपता गौतम को प्राप्त नहीं खूटते घृत मधुपात, उनके घर में कभी घी दूध दही मतलब कभी कोई कमी नहीं आएगी, हमेशा बढ़ता रहेगा, किसी भी प्रकार की कमी नहीं आएगी। गौतम स्वामी के नाम में भी इतना चमत्कार है। गौतम, गौ यानी कामधेनु गाय, कामधेनु गाय क्या होती है? सब देती है। त यानी कल्प वृक्ष, त यानी कल्प वृक्ष, जो कल्प वृक्ष क्या करता है, जो भी हम मांगते वो सब इच्छा पूरी होती है। म यानी चिंतामणि रत्न, तो चिंतामणि रत्न क्या करते हैं, जो भी हम चिंतन करते हैं वो पूरी हो जाती है। गौतम में तीन तीन लेटर है, तो तीनों की एक एक विशेषता है, कामधेनु, कल्प वृक्ष और चिंतामणि रत्न गौतम में। तो वो जैसे कल्प वृक्ष, कामधेनु, चिंतामणि रत्न, जो भी हमारी इच्छा होती है पूरी करते हैं, वैसे ही गौतम स्वामी का नाम भी क्या करते हैं, जो भी हम सोचते हैं वो हमारी इच्छा पूरी होती है। उनके नाम में भी इतना चमत्कार है, रिद्धि सिद्धि का दान मिलता है। इसलिए सबसे पहले ऑफ़िस में भी अगर कोई जाता है, सबसे पहले इक्कीस बार ओम ह्रीम श्रीम गौतम गणधराय नमो, ओम ह्रीम श्रीम गौतम गणधराय नमः, इसे इक्कीस बार नाम लेता है तो उनके मतलब ऑफ़िस में सब मतलब दृष्टि से अच्छा चलता है। तो कभी कमी नहीं आती किसी भी प्रकार की, हमेशा बेनिफिट होता है, प्रॉफिट मिलती है उनको। तो गौतम स्वामी का नाम तो बड़ा चमत्कारी है। गौतम स्वामी महातपस्वी, महाज्ञानी तथा कठोर चर्या वाले साधु थे। आनंद ने उनके प्रति श्रद्धा रखते हुए जिस प्रकार उत्तर दिया वह ध्यान देने योग्य है। तो आज हम इतना ही रखते हैं। तो गौतम स्वामी किस रूप में, गौतम स्वामी आनंद श्रावक को किस रूप में बताएँगे तो उसका हम आगे सुनेंगे। हाँ, अब किसी को कोई प्रश्न हो तो पूछ सकते हैं।
वंदामी आपने बताया गौतम स्वामी का अवधि ज्ञान है ज्ञान सब है, चौदह पूर्वी है।
हम्म।